हाय दोस्तों, पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने स्पीड कंट्रोल वाला टॉपिक स्टार्ट किया था और मैंने ये बताया था मोटर की स्पीड कंट्रोल करना क्यों जरूरी है, क्योंकि मोस्ट ऑफ the applications जो होते हैं मोटर के, वहां हमें एक वेरिएबल स्पीड की जरूरत पड़ती है, जैसे कि ऑटोमोबाइल्स, ठीक है, जैसे कि व्हीकल्स, जैसे कि फैन, जैसे कि इवन आपका जो शेविंग रेजर्स हैं, इसमें भी कई बार वेरिएबल स्पीड की हमें जरूरत पड़ती है। ठीक है, बहुत जगह कांस्टेंट स्पीड चाहिए होती है, but in most of the cases we desire that the speed of the motor should be variable. अब स्पीड कंट्रोल के लिए डीसी मोटर में मैंने बोला तीन क्वांटिटीज कंट्रोल कर सकते हो, VT, RA और फाई। तो पिछले वीडियो के अंदर हमने देखा था RA का कंट्रोल करके कैसे स्पीड कंट्रोल होगा और फाई कंट्रोल करके कैसे स्पीड कंट्रोल किया जाएगा। हमने देखा अगर RA को बढ़ाते हैं तो इंड्यूस्ड EMF कम होता है, जिससे कि स्पीड कम होती है, और फाई को कम करते हैं तो स्पीड बढ़ती है। इसीलिए हमने बोला RA को कम करना is a method which will give the speed below the base speed, and by reducing phi we can obtain speed above the base speed. तो फील्ड कंट्रोल वाला मेथड हमने कवर किया था, लेकिन सिर्फ शंट मोटर के लिए। तो इस वीडियो के अंदर हम ये देखने वाले हैं कि सीरीज मोटर में कैसे फील्ड कंट्रोल परफॉर्म करते हैं। तो हेडिंग डाल लेना, field control for series motor. ठीक है, field control for series motor या कह दो इन सीरीज मोटर, ये चीज समझना है। अब मैंने क्या बताया था, यहां डायरेक्टली ये नहीं बोल सकते कि फील्ड वाइंडिंग के सीरीज में रेजिस्टेंस लगा दो, क्योंकि फील्ड और आर्मेचर सीरीज में है, तो अगर फील्ड वाइंडिंग के सीरीज में रेजिस्टेंस आया that will be in series with the armature, और ये मेथड पिछले मेथड जैसा हो जाएगा, आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल। तो ये पॉइंट लिखना, in series motor our resistance cannot be directly added in series with field winding because in that case the additional resistance is also in series with the armature and the method then becomes armature resistance control, which will give the speed below base speed. ठीक है, इसीलिए यहां मेथड कुछ अलग लगाए जाएंगे। तो सबसे पहला मेथड लिखना है इसके अंदर, डाइवर्टर कंट्रोल।
अब हम डाइवर्टर कंट्रोल में क्या करते हैं, जो हमारी सीरीज वाइंडिंग है इसके पैरेलल में मैं एक एडिशनल रेजिस्टेंस लगाता हूं, that is called as R diverter. और टोटल कॉम्बिनेशन के सीरीज में क्या होता है, आर्मेचर। ठीक है, ये हो गया VT और ये हो गया IA। अब देखो मैंने पहले भी बताया था, अपनी मर्जी से कभी भी करंट को कांस्टेंट मत मान लेना। तुम सिर्फ कांस्टेंट क्या मान सकते हो, वोल्टेज, सप्लाई वोल्टेज को कांस्टेंट मान सकते हैं, बट not current. अब इसके अंदर कैसे हम लोग इसको अटेम्प्ट करते हैं, देखो कि फील्ड वाइंडिंग में जो करंट जाएगा IF, IF1 क्या होगा, ये तो IA के बराबर ही होगा, क्योंकि जब तक कोई डाइवर्टर नहीं लगाया गया, जब तक कोई डाइवर्टर नहीं लगाओगे तो फील्ड वाइंडिंग में कितना करंट जाएगा, आर्मेचर करंट। लेकिन विद डाइवर्टर क्या होगा, इसको IA1 कह दो initially, with diverter current divide हो जाएगा, तो करंट डिवीजन लगाते हो अगर तो ये बनेगा IF2, तो ये है विद डाइवर्टर। अब हो सकता है दोनों केसेस में करंट IA same हो और हो सकता है कि डिफरेंट हो, लेकिन मैंने स्पीड कंट्रोल के प्रॉब्लम में क्या बताया है कि दो पैरामीटर्स हमेशा पूछे जाते हैं, that is the new armature current and the new speed. तो इसीलिए मैं मान के चल रहा हूं कि armature current might be varying. अब गिवन क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं बताओ, हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था। स्पीड गिवन होती है N1, current given होता है IA1 और लोड टॉर्क गिवन होता है as a function of speed. ये तीन चीजें गिवन होती हैं। हमें निकालना क्या होता है, नई स्पीड और नया आर्मेचर करंट। अब हमें फिर से यही देखना होगा कि प्रॉब्लम को कैसे टैकल करेंगे। बताओ जनरल प्रोसीजर क्या होता है। मैंने बोला दो वेरिएबल्स हैं, स्पीड और आर्मेचर करंट, माने दो इक्वेशन चाहिए। दो इक्वेशन कैसे मिलेंगी, एक टॉर्क से और एक ईएमएफ से। टॉर्क वाली इक्वेशन अगर बनाते हो तो तुम कहते हो motor torque is proportional to phi into IA which is proportional to IF into IA। तो हम क्या कहते हैं, motor torque in second case upon motor torque in first case is actually equal to load torque in second case by load torque in first case. क्योंकि स्टेडी स्टेट कंडीशन में अगर रोटेशनल लॉसेज इग्नोर्ड हैं तो मोटर टॉर्क और लोड टॉर्क बराबर आते हैं। ये मैंने तुम्हें डायनामिक इक्वेशन से भी समझाया था। अब इसके अंदर क्या करोगे, IF2 IA2 over IF1 IA1 is equal to function of N2 by function of N1। ठीक है, अब इसके बाद क्या होगा, IF2 को लिखोगे IA2, IA2 आएगा और IA2 एक और है तो square R diverter by R diverter plus R series upon IF1 तो खुद IA1 के बराबर है, it is actually equal to function of N2 by function of N1। तो ये हमें पहली इक्वेशन मिल जाती है टॉर्क से। इस इक्वेशन के अंदर अपने दो वेरिएबल हैं N2 और IA2। दूसरी इक्वेशन कहां से मिलती है हमेशा? EMF से। अब EMF में हम क्या कह देते हैं, EMF is proportional to flux into speed, that is it is proportional to IF into N। तो हम क्या कहते हैं, E2 by E1 is IF2 by IF1 into N2 by N1। E2 कैसे लिखोगे, VT minus IA2। Overall resistance क्या लेना पड़ेगा, RSE और R diverter parallel में है, इस पूरे के सीरीज में आएगा RA, तो RA plus RSE parallel R diverter upon VT minus IA1, जब तक R diverter नहीं था तो RA plus RSE। IF2 वो IA2 की टर्म्स में लिखा जाएगा और IF1 तो IA1 ही है, लेकिन IF2 में एक टर्म और है, R diverter by R diverter plus RSE into N2 by N1। ठीक है, तो ये सेकंड इक्वेशन हो गई अपनी जो EMF से आ गई। अगेन IA2 और N2 के अंदर हमारे पास दो इक्वेशंस हो गई और दो ही वेरिएबल हैं, तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट कर सकते हो। तो बेसिकली हमने क्या किया, बाय एडिंग डाइवर्टर रेजिस्टेंस हमने फील्ड करंट और आर्मेचर करंट को अनइक्वल कर दिया। अब मैं फील्ड करंट को वेरी कर सकता हूं बिना आर्मेचर करंट के बारे में सोचे। ठीक है, तो एक पॉइंट और लिख लेना, by adding a diverter resistance in series motor we have made field current and armature current unequal, by which we can vary the field current without worrying about armature current. ये पहला मेथड क्लियर हुआ। अगला मेथड लिखो, tapped field control. Tapped field control.
टैप्ड फील्ड कंट्रोल का मतलब ये होता है कि फील्ड वाइंडिंग के अंदर टैप्स हमारे प्रोवाइडेड रहते हैं, ठीक है। अगर टैप्स प्रोवाइडेड रहते हैं तो उससे क्या होता है कि हम लोग number of turns field winding के चेंज कर सकते हैं। अगर नंबर ऑफ टर्न्स चेंज कर सकते हो then we can change MMF, और MMF change करके we can change the value of flux. तो इसमें लिखना, in this method taps are provided in the field winding by which we can change the number of turns in the field winding, and by changing number of turns we can change the MMF and flux produced by field winding. So if we reduce the number of turns, we can reduce the flux and increase the speed. ठीक है, क्योंकि हमें क्या पता है फील्ड कंट्रोल के अंदर फ्लक्स को बढ़ाना कभी नहीं है, वरना सैचुरेशन हो सकता है। हमेशा क्या करना है, कम। और कम कैसे कर सकते हो, by reducing the number of turns. अब देखो इसमें हम लोग क्या कहेंगे कि अगर इस मेथड पे मैं जाता हूं कि इनिशियली NSE equal to N1, तो MMF कितना होगा सीरीज वाइंडिंग का N1, और उसमें करंट तो आर्मेचर करंट ही जा रहा है IA1। भाई अब तो करंट डिवाइड नहीं हो रहा ना कोई भी दो पार्ट्स में, तो फील्ड वाइंडिंग में कौन सा करंट जा रहा है, आर्मेचर करंट। और बाद में क्या कर दो, सीरीज वाइंडिंग के नंबर ऑफ टर्न्स कम करके कर दो N2, तो सीरीज वाइंडिंग का MMF हो जाएगा N2 IA2, ये हो जाएगा। नंबर ऑफ टर्न्स कम कर दिए। हम क्या जानते हैं अगली बात कि flux is proportional to MMF अगर रिलक्टेंस को कांस्टेंट रखा जाए, और रिलक्टेंस मशीन की हमेशा कंस्ट्रक्शन पे डिपेंडेंट होती है, जब तक उसका air gap, cross sectional area, permeability नहीं बदलोगे, रिलक्टेंस can not change. अब देखो अगेन प्रॉब्लम हमारे पास सेम है कि इनिशियल स्पीड है N1, current IA1, torque is a function of speed. लेकिन अब जब लिखोगे motor torque is proportional to phi into IA, अब IF मत लिखना, अब यहां क्या लिखोगे, MMF। पहले नंबर ऑफ टर्न्स कांस्टेंट थे तो करंट लिखो या MMF, बात एक ही पड़ रही थी, ठीक है, ये लिखा। फिर हमने बोला मोटर टॉर्क और लोड टॉर्क बराबर होते हैं, इसीलिए मोटर टॉर्क का रेशियो और लोड टॉर्क का रेशियो इक्वल आएगा, ये लिखा। अब यहां पे क्या करोगे, Final MMF upon initial MMF। अब फाइनल एमएमएफ कितना बन रहा है भाई? वो बन रहा है N2 into IA2, और IA2 तो एक पहले से भी है, तो N2 IA2 का स्क्वायर, N1 IA1 का स्क्वायर। लेकिन अब देखो यहां कंफ्यूजन हो जाएगी स्पीड और नंबर ऑफ टर्न्स में, इसीलिए मैं क्या कर लेता हूं, एक काम करता हूं, इसको ना T1 T2 लिख लेते हैं, टर्न्स ही तो लिखना है। तो T1 IA1, क्योंकि N जो है स्पीड इन RPM भी होती है ना, T2 IA2। अब यहां पे क्या लिखोगे, टर्न्स T2 IA2 और T1 IA1। तो यहां भी क्या आ जाएगा, T2 IA2 square और T1 IA1 square. बात क्लियर हुई? नंबर ऑफ टर्न्स को T से क्यों दिखाया है, क्योंकि कैपिटल N में तुमने स्पीड लिखी है, वरना बाद में कंफ्यूजन होगा। अगला, EMF proportional to flux into speed. Again directly field current मत लिखो, यहां पे लिखो MMF। Reason समझ आ रहा है ना कि MMF क्यों लिख रहा है, करंट क्यों नहीं। MMF की जगह करंट तब आ सकता है जब नंबर ऑफ टर्न्स कांस्टेंट हो। यहां नंबर ऑफ टर्न्स चेंज हो रहे हैं तो MMF को ही यूज करना है। तो यहां पे भी क्या हो जाएगा, जब रेशो लोगे FSE2 by FSE1। लेकिन अब देखो कोई डाइवर्टर का फंडा नहीं है यहां। जब कोई डाइवर्टर का फंडा नहीं है तो सेकंड कंडीशन में EMF कितना आएगा बताओ। सेकंड कंडीशन में लिखोगे VT minus IA2 RA plus RSE। Original condition में VT minus IA1 RA plus RSE, FSE2 T2 IA2, FSE1 T1 IA1 और स्पीड का रेशो N2 by N1। ये अगेन आ गई सेकंड कंडीशन स्पीड और करंट में। तो जब अपने पास दो कंडीशन आ गई, अगेन अपने पास दो वेरिएबल हैं, स्पीड और करंट। ये बात क्लियर हुई? तो by changing the number of turns हम MMF change कर रहे हैं और MMF change करके फ्लक्स चेंज कर रहे हैं, that is your field control. ठीक है, टैप्ड फील्ड कंट्रोल। अगला मेथड लिखो, तीसरा, reconnection of field coils. Reconnection of field coils. अब ये चीज समझना, मान लो कि मेरे पास जैसे एक वाइंडिंग के अंदर T turns है, इसके अंदर करंट जा रहा है I, तो MMF कितना होगा बताओ, T into I। अब अगर मैं ऐसा कह दूं divide T turns into suppose K parallel coils, T turns को K path में या K coils में डिवाइड करना है, तो हर पाथ में कितने टर्न्स आएंगे, T by K। अब इससे जो है ना लैप और वेव मत सोचने लग जाना, यहाँ फील्ड वाइंडिंग की बात हो रही है, आर्मेचर की नहीं। बस मैं क्या कह रहा हूं, फील्ड के सारे टर्न्स ना लेके एक साथ टर्न्स को के पार्ट्स में डिवाइड कर दो। अब मान लो यहां से I dash current आ रहा है, तो जब के पाथ हैं तो हर एक में कितना करना करंट डिवाइड होगा, I dash by के। अब देखो MMF कितना आएगा, टर्न्स है T by के, करंट जा रहा है I dash by के। एक पाथ इतना MMF बनाएगा, बट ऐसे कितने पाथ हैं, के पाथ हैं, तो के पाथ टोटल MMF कितना बनाएंगे, इंटू के, तो T I dash by K। तो इससे क्या हुआ, we have change the value of MMF। जैसे कि हम टैप्ड फील्ड कंट्रोल में चेंज कर रहे थे, यहां हमने नंबर ऑफ टर्न्स कितने कर दिए, T by K। Effectively अगर देखो, बात क्लियर हुई? तो इसमें लिखना, if all the field winding turns are not connected in series but the turns are divided into multiple parallel branches, then we can change effective number of turns in order to impact MMF, by which we can change the flux and speed of the DC motor। ठीक है, इफेक्टिवली टर्न्स अभी कितने हो गए हैं, T by K, पहले कितने थे, T। अगर सिर्फ I dash से सोचो तो तुम क्या लिखोगे, T by K into I dash, तो तुम्हें क्या लगेगा, टर्न्स कितने रह गए, T by K। अब आगे का पूरा प्रोसेस सेम हो जाएगा, पहले टर्न्स थे तुम्हारे T, ठीक है, अब जब K path में डिवाइड कर दिया तो टर्न्स इफेक्टिवली कितने रह गए, T by K। तो जहां तुम T2 by T1 लिख रहे हो, T2 by T1 कितना हो जाएगा, सिंपली 1 by K, sorry हाँ T2 by T1 1 by K। Similarly यहां पे भी T2 by T1 कितना हो जाएगा, 1 by K। तो effectively we are changing the number of series winding turns. ठीक है, इस पे क्वेश्चन ऐसे बनता है, वो बोलेगा there are four field coils which are connected in series and now they are reconnected.
As two parallel groups of two coils each, यानी चार कॉइल थी जो सीरीज में थी, अब दो पैरेलल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया और हर एक में कितनी कितनी कॉइल है, दो। तो जितने पैरेलल पार्ट्स में डिवाइड होता है नंबर ऑफ टर्न्स उसी फैक्टर से डिवाइड हो जाते हैं। अगर दो पार्ट में बांटा है तो T/2, अगर चार पार्ट में बांटा है तो T/4। बस ये ध्यान रखना, जो तुम IF use करते हो, अगर नंबर ऑफ टर्न्स चेंज होंगे तो flux proportional to directly IF नहीं लगाओगे, फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू MMF करोगे और MMF use करते वक्त नंबर ऑफ टर्न्स को भी कंसीडर करोगे। तो ये भी पॉइंट लिख लेना, if number of turns are changing in any condition, we cannot directly say flux proportional to IF, but we have to use phi proportional to F, where MMF equal to T into IF, T into IF, T माने टर्न्स, N इसलिए नहीं बोल रहा हूं क्योंकि N जो है स्पीड बताता है, ठीक है। तो सीरीज मोटर पे भी क्वेश्चन बन सकता है तुम्हारा स्पीड कंट्रोल का। मैंने आर्मेचर रेजिस्टेंस तो बताया ही था, और यहां हमने ये भी देख लिया कि फील्ड कंट्रोल कैसे किया जाता है, ठीक है। इस पे बहुत अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं। डीसी मोटर के जो बेस्ट क्वेश्चन बनेंगे they will always be based on speed control, क्योंकि स्पीड कंट्रोल के अंदर जितनी भी तुमने नॉलेज गेन की है सारी यूज हो जाती है। बस एक चीज जो नहीं यूज होगी वो ये मान के चलो कि पावर लॉस और एफिशिएंसी वाला टॉपिक, वो स्पीड कंट्रोल में यूज नहीं होता। अदर देन that जितना भी तुमने ईएमएफ पढ़ा, टॉर्क पढ़ा, सर्किट पढ़ा, सारी चीजें यूज हो जाएंगी in case of speed control. दूसरी बात, स्पीड कंट्रोल के किसी भी न्यूमेरिकल के अंदर वो तुम्हें कभी सर्किट बना के नहीं देगा। अगर उसने बोल दिया डाइवर्टर है तो अब तुम ही को आगे इमेजिन करना है कि डाइवर्टर जो है फील्ड वाइंडिंग के पैरेलल में लगता है और उसके बाद करंट डिवीजन लगा के हमें सॉल्व करना है। ऐसी वो बोल दिया कॉइल्स को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, वो ऐसे ड्रॉ करके नहीं दिखाएगा जैसा भी हमने ड्रॉ किया था, वो सिर्फ बोलेगा। तो तुम्हें यह मालूम होना चाहिए कि फिर इफेक्टिव नंबर ऑफ टर्न्स के से डिवाइड हो जाते हैं जब के पाथ में कॉइल्स को डिवाइड किया जाता है। तो इसीलिए ये सारी इंफॉर्मेशन नेसेसरी है ताकि कभी भी ये टर्म कहीं पे फेस करते हो तो तुम डायरेक्टली जान सकते हो कि क्या डायग्राम बनेगा। अब अगला लिखना, अगला मेथड आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल। तीसरा मैंने यही बोला था ना कि वीटी को चेंज कर सकते हो, VT को चेंज करने का मतलब है आर्मेचर वोल्टेज को चेंज करना। अब हम लोगों ने क्या लिखा था कि स्पीड का फॉर्मूला क्या रहता है, omega m is VT minus IA RA by Km phi, ऐसा ही लिखा था। इसका मतलब अगर VT बदल जाए तब भी हमारी स्पीड चेंज हो सकती है। अब सिंपल सी बात सोचो, अगर टर्मिनल वोल्टेज की बात करें तो टर्मिनल वोल्टेज बढ़ाने की जगह कम भी कर सकते हो या बढ़ा भी सकते हो, लेकिन बढ़ाने में दिक्कत क्या है, अगर रेटेड से ज्यादा वोल्टेज लगाओगे तो मशीन की जो इंसुलेशन है उसको खतरा है, क्योंकि हम क्या जानते हैं insulation level is always proportional to voltage. Voltage बढ़ने से इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ती है और इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ने से कोई भी इंसुलेशन में डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन का रिस्क होता है। इसीलिए हम ये कहते हैं इस मेथड के अंदर VT को कभी भी रेटेड से ज्यादा नहीं बढ़ाना है, that can damage the insulation. तो वोल्टेज को बस कम कर सकते हो। वोल्टेज को अगर कम करोगे तो उससे स्पीड हमारी कम हो सकती है, it can not be increased. तो इसमें लिखना the terminal voltage और armature voltage cannot be increased above the rated value, otherwise the insulation of the machine can get damaged. So in this method we reduce the terminal voltage below rated value in order to reduce the speed of the motor. ठीक है, तो स्पीड कम करने के लिए टर्मिनल वोल्टेज कम करते हैं। अब देखो इसको भी बाकी मेथड्स की तरह देखते हैं कि इससे क्या इंपैक्ट आता है। सबसे पहले देखो हम क्या कहते हैं कि इनिशियली VT जो है वो है सपोज VT1 और आर्मेचर करंट कितना है IA1, that is VT1 minus EA by RA। Now VT suddenly हमने कर दिया VT2 जो पहले वाली वोल्टेज से कम था, तो इससे क्या होगा, अचानक से आर्मेचर करंट हो जाएगा IA2 VT2 minus EA by RA और ये पिछले करंट से कम होगा। लेकिन मैंने EA को कांस्टेंट किस एजम्पशन पे माना है बताओ? मैंने ये बोला था सडन चेंज में कभी स्पीड नहीं बदलती और स्पीड नहीं बदलती तो EMF constant रहेगा। तो चाहे तो लिख भी लेना इसको अपनी ही लैंग्वेज में, EA is constant because speed can not change suddenly. अब IA2 जब कम हो गया तो हम ये जानते हैं motor torque is proportional to phi into IA। अब फ्लक्स तो हमने कांस्टेंट रखा है, ठीक है, शंट मोटर की बात अगर करो तो फ्लक्स तो कांस्टेंट है, तो फाई इंटू IA हुआ, that is proportional to IA। तो हम क्या कह देंगे, TM2 is less than TM1, क्योंकि जब IA कम हो रहा है तो उससे बनने वाला टॉर्क भी कम। अब हम ये जानते हैं इनिशियली सिस्टम किसमें था, स्टेडी स्टेट में था। System is at steady state. अगर सिस्टम इनिशियली स्टेडी स्टेट में था तो मोटर टॉर्क किसके बराबर था, लोड टॉर्क के। लेकिन अब तो मोटर टॉर्क कम हो गया पहले के मुकाबले, तो इसका मतलब ये समझ सकते हो कि motor torque is now less than load torque. Again मैंने क्या बता रखा है, जब तक लोड का नेचर ना बताए लोड टॉर्क को क्या मानोगे, कांस्टेंट। अब TM2 less than TL अगर आ गया हमारे पास, तो हम क्या जानते हैं डायनेमिक इक्वेशन से, J d omega by dt is TM2 minus TL, that is negative, जिसका मतलब स्पीड डिक्रीजेस। अब जब स्पीड कम होने लगेगी तो EMF को हम लिखते हैं Km phi omega, तो EMF भी कम होगा। EMF कम होगा तो IA that is VT minus EA by RA बढ़ने लगेगा। IA बढ़ने लगेगा तो टॉर्क Km phi IA बढ़ने लगेगा और लास्ट में टॉर्क वापस किसके बराबर बन जाएगा, लोड टॉर्क के। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में स्पीड हमारी कम हुई है, that is why इस मेथड से भी स्पीड रेटेड से कम ही मिल सकती है, ज्यादा नहीं। ठीक है, तो इसमें लिख लेना, in this method speed reduces below the rated value, so we can only obtain the speeds below the base speed. ठीक है, स्पीड सिर्फ कम कर सकते हो। अब अगेन ये तो वो बात हो गई ट्रांजिएंट वाली कि इंटरनली क्या पूरा फिनोमिना चल रहा है जिससे कि स्पीड कम होती है, लेकिन मेरा मेजर फोकस किस पे है, <clears throat> इस पे बेस्ड क्वेश्चन पे। अब अगेन अगर क्वेश्चन की बात करते हैं तो ये बताओ डेटा क्या क्या गिवन होता है स्पीड कंट्रोल में। हमेशा डेटा हमेशा गिवन होता है, एक तो तुम्हें original speed, original armature current, और क्या गिवन होता है, load torque as a function of speed.
तो स्पीड गिवन रहेगी N1, current given रहेगा IA1 और लोड टॉर्क गिवन रहेगा as a function of speed. Again मुझे निकालनी क्या पड़ेंगी, दो वैल्यूज निकालनी पड़ेंगी, N2 और IA2, और चेंज क्या कर रहे हो, टर्मिनल वोल्टेज। अब दो वैल्यूज निकालने के लिए फिर से वही बात आ जाती है कि दो वैल्यूज के लिए दो इक्वेशन चाहिए और दो में से एक इक्वेशन टॉर्क से मिलती है और एक इक्वेशन EMF से। तो पहले टॉर्क की बात कर लेते हैं। तो हम कहेंगे motor torque is proportional to phi into IA, ठीक है। अब फाई तो कांस्टेंट है अगर शंट की बात करें, वैसे फाई कांस्टेंट नहीं ले सकते यहाँ पे, हाँ वैसे फाई कांस्टेंट मान सकते हो। एक्चुअल में ना कभी भी ये मत सोचना कि सिर्फ VT change कर रहे हो, हमेशा ये ध्यान रखना यहां VT नहीं आर्मेचर वोल्टेज चेंज कर रहे हो, यानी फील्ड वाइंडिंग की वोल्टेज को क्या रखना पड़ेगा, फिक्स। ये बात क्लियर है। एक पॉइंट यहां लिख लेना, unless specified assume that we are changing the voltage across armature and not the voltage across field winding, and not the voltage across field winding. तो अगर फील्ड वाइंडिंग की वोल्टेज फिक्स रख रहे हो तो फाई कांस्टेंट है, तो टॉर्क प्रोपोर्शनल टू IA आ गया। लेकिन मोटर टॉर्क और लोड टॉर्क बराबर होते हैं, तो TM2 by TM1 is IA2 by IA1 equal to TL2 by TL1। तो हम कहेंगे IA2 by IA1 किसके बराबर हो गया, फंक्शन ऑफ N2, ये हटाते हैं bracket, divided by function of N1। तो ये इक्वेशन तो टॉर्क से मिल गई, ठीक है। दूसरी इक्वेशन EMF से आनी चाहिए, EMF से निकालोगे अगर तो E2 by E1 is equal to N2 by N1, क्योंकि फाई कांस्टेंट रखा है ना, तो VT2 minus IA2 RA by VT1 minus IA1 RA equal to N2 by N1। ठीक है, दो इक्वेशन हो गई और दो ही वेरिएबल हैं, IA2 और N2। इसके अंदर देखो जो मैंने पॉइंट अभी बोला है कि ऐसा मत सोचो कि टर्मिनल वोल्टेज चेंज हो रही है, बस आर्मेचर के अक्रॉस वोल्टेज बदलेगी। अब वो कैसे, देखो कंस्ट्रक्शन वाइज समझना, सर्किट में क्या कर रहे हैं। ये मान लो RSH है, अब ये जो आर्मेचर है इसमें क्या होगा, मान लो ऐसा सिस्टम है, तो आर्मेचर की वोल्टेज तुम बदल सकते हो यहां रियोस्टेट की मदद से, लेकिन सप्लाई वाली पूरी वोल्टेज किसके अक्रॉस लग रही है? सप्लाई वाली पूरी वोल्टेज फील्ड वाइंडिंग में जा रही है, जबकि आर्मेचर पे लगने वाली वोल्टेज VT, इसको चेंज कर सकते हो। तो कंस्ट्रक्शन कुछ ऐसा रखा जाएगा प्रैक्टिकली कि फील्ड वाइंडिंग पे इंपैक्ट ना पड़े, सिर्फ इंपैक्ट किस पे पड़े? आर्मेचर पे। तो अगर वो बोलता है बस आर्मेचर वोल्टेज चेंज किया है, तब तो आर्मेचर में ही चेंज करना, फ्लक्स में चेंज मत करना। अगर वो बोलते टर्मिनल वोल्टेज बदली है, तो टर्मिनल वोल्टेज के केस में तुम्हारा RSH में जाने वाला करंट IF वो भी चेंज हो जाएगा। ठीक है, ये बात बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। टर्मिनल वोल्टेज चेंज करोगे तो IF भी बदलेगा, आर्मेचर वोल्टेज चेंज करोगे तो IF constant रहेगा, सिर्फ आर्मेचर वोल्टेज ही चेंज होगी। ठीक है, मेथड सारे वही हैं, बस हर क्वेश्चन के अंदर दो इक्वेशन बना लेना, एक EMF के लिए और एक टॉर्क के लिए। आगे चलें। अब देखो ये सब मेथड समझ लेने के बाद हम लोग बात करते हैं यूनिवर्सल मेथड की। अब क्या हो रहा है देखो यहां पे कि दो मेथड ऐसे हैं, एक तो वोल्टेज और रेजिस्टेंस कंट्रोल वाला जो कि बेस स्पीड से नीचे की स्पीड दे रहे हैं, और एक मेथड फील्ड कंट्रोल वाला ऐसा है जो बेस स्पीड से ऊपर की स्पीड दे रहा है। अब दिमाग में क्वेश्चन ये आता है, अगर मान लो ऊपर और नीचे दोनों ही स्पीड कंट्रोल चाहिए तब क्या कर सकते हैं? तब हम एक यूनिवर्सल मेथड पे आते हैं called as Ward Leonard method. अगर तुम्हें एक ही मेथड के अंदर दोनों इंप्लीमेंटेशन चाहिए, यानी both above and below the base speed, इसमें लिखना armature voltage and resistance control give speed below base speed while field control gives speed above base speed. If both controls are desirable, then we move to Ward-Leonard method that can give speed both above and below the base speed, both above and below the base speed. अब इस मेथड के अंदर क्या करते हैं देखो, एक ना डीसी जनरेटर लेते हैं, मैं लिख देता हूं यहां जनरेटर, और इसके टर्मिनल्स को एक डीसी मोटर से जोड़ दिया जाता है।
यानी जनरेटर मोटर को रन कर रहा है। अब जो जनरेटर की फील्ड वाइंडिंग है, इसकी फील्ड को वेरी कराने के लिए हम क्या करते हैं कि नीचे से ना सप्लाई लाइंस लेते हैं, और थोड़ा नीचे ले लेते हैं। फील्ड वाइंडिंग को सप्लाई देने के लिए नीचे सप्लाई लाइंस ले लेते हैं, ठीक है। अब ये हो जाएगा, या एक काम करो, इस लाइन को भी जो है ना थोड़ा सा नीचे ले लो, ऐसे निकाल लो, ठीक है। दोनों वायर आगे जा रही हैं और उसमें दो रेजिस्टेंस लगा दिए। रेजिस्टेंस इसलिए लगा दिए, ये वाला टर्मिनल इस रेजिस्टेंस पे रहेगा और ये दूसरा टर्मिनल इस रेजिस्टेंस पे। इससे क्या कर सकते हो कि जनरेटर की फील्ड वोल्टेज को कंट्रोल कर सकते हो। अब ये लाइंस जब आगे जाएंगी तो यहां मोटर की फील्ड वाइंडिंग होगी। ये नीचे वाली लाइन फील्ड के एक टर्मिनल से जोड़ दो और ऊपर वाली लाइन एक रियोस्टेट की मदद से फील्ड के दूसरे टर्मिनल से जोड़ दो, ठीक है। यहां पे क्या लगा है अपना डीसी सप्लाई। लेकिन जनरेटर को चलाने के लिए एक प्राइम मूवर की भी जरूरत पड़ती है हमें, तो ऐसे दिखा देता हूं। प्राइम मूवर यहां पे एक इंडक्शन मोटर एक प्राइम मूवर का काम करेगी जो कि थ्री फेज होगी, तो यहां हम लिख देते हैं थ्री फेज सप्लाई। तो इंडक्शन मोटर एक प्राइम मूवर क्या काम कर रही है जनरेटर के लिए, और जनरेटर के टर्मिनल्स को मोटर के टर्मिनल से जोड़ा गया है, यानी जनरेटर सप्लाई करेगा डीसी मोटर को। तो इसमें लिख लेना, the terminals of a DC generator are connected to the terminals of a DC motor, so the DC generator acts as power supply for the DC motor. अगला point, a three phase induction motor connected to a three phase supply acts as a prime mover for the DC generator. ठीक है, तो ये सिस्टम हो गया हमारा। अब यहां पे देखो, फील्ड वाइंडिंग की वोल्टेज जनरेटर की भी बदल सकते हो और मोटर की भी बदल सकते हो। अगला पॉइंट लिखना, at starting field excitation of generator is kept minimum in order to keep the terminal voltage minimum, to limit the starting current of motor.
ठीक है, but the current should be sufficient so that the motor can drive the load. अब कहने का क्या मतलब है, हम ये बात जानते हैं जब किसी मशीन को स्टार्ट करते हैं, मोटर को स्टार्ट करते हैं, तो करंट बहुत ही हाई होता है। करंट कम करने का मैंने एक तरीका बताया था स्टार्टिंग में कि रेजिस्टेंसेस अगर ऐड कर दें तो करंट can be reduced, लेकिन करंट तो वोल्टेज कम करके भी कम किया जा सकता है। तो यही चीज मैं बोल रहा हूं कि जनरेटर जो है मोटर के लिए सप्लाई का काम कर रहा है ना, तो अगर जनरेटर की वोल्टेज गिरा दें तो मोटर की इनपुट वोल्टेज कम होगी। ऐसे सोचो जनरेटर का आउटपुट मोटर के लिए इनपुट है, तो जनरेटर का आउटपुट वोल्टेज अगर कम कर दें तो मोटर का इनपुट वोल्टेज कम, तो मोटर का स्टार्टिंग करंट भी कम। बट स्टार्टिंग करंट इतना भी कम मत कर देना कि जो उससे बनने वाला टॉर्क है कि वही इतना कम हो जाए कि मोटर लोड ही ना चला पाए। मोटर लोड को चलाएगी। अगर मोटर को लोड को चलाना है तो उसका स्टार्टिंग टॉर्क हाई रहना चाहिए। तो करंट कम तो करना है बट इतना कम नहीं कि load can not be driven by the motor. बात क्लियर हुई? अब अगला पॉइंट लिखना, by varying the generator field current we can vary the generator and motor terminal voltage, so we can implement armature voltage control and speed of motor can be reduced below base speed. अगर जनरेटर का फील्ड वाइंडिंग का करंट कंट्रोल तुमने कर लिया तो जनरेटर से बनने वाली वोल्टेज भी कंट्रोल हो गई, क्योंकि जनरेटर में जो ईएमएफ बनता है वो कितना होता है, के फाई ओमेगा। तो अगर तुम फाई को कंट्रोल कर रहे हो तो ईएमएफ कंट्रोल्ड है, ईएमएफ से क्या कंट्रोल्ड है, वीटी। तो अगर तुम वीटी को कंट्रोल कर रहे हो तो कौन सा मेथड है ये, आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल, और उसमें मोटर की जो स्पीड होगी वो बिलो मिलेगी या above, it will be below base speed. ठीक है। अब लेकिन अगर मोटर का फील्ड का रेजिस्टेंस बढ़ाओगे, मोटर का फील्ड का रेजिस्टेंस बढ़ाओगे तो मोटर का फील्ड करंट कम, मोटर का फील्ड करंट या फ्लक्स कम करने से उसकी स्पीड ज्यादा। तो अगला पॉइंट यही लिखो, by adjusting the motor field current we can vary the flux of the motor and by reducing the flux we can increase the speed of motor above base speed. ठीक है, तो बात का मतलब क्या हुआ कि जनरेटर की फील्ड करंट को कम करके जनरेटर की वोल्टेज कम, तो मोटर की वोल्टेज कम होने से बिलो बेस स्पीड, मोटर का फील्ड करंट कम करके मोटर का फ्लक्स कम, तो मोटर की स्पीड अबव बेस स्पीड। तो इस एक मेथड के अंदर आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल और फील्ड कंट्रोल दोनों ही मेथड बनाए दिए गए हैं, और दोनों मेथड बना देने से हमारी स्पीड अबव और बिलो बेस स्पीड दोनों आ सकती है। ठीक है, ये बात बढ़िया से क्लियर हुई।
अब इसके बाद हम बताते हैं कि टॉर्क और पावर का वेरिएशन कैसे होता है। तो हमें दो चीजों का वेरिएशन देखना है, किसके अगेंस्ट? स्पीड के, एक तो टॉर्क और एक पावर। स्पीड में कहीं ना कहीं देखो बेस स्पीड के बारे में बात आएगी, एन बेस यानी रेटेड स्पीड। तो स्पीड कंट्रोल इससे नीचे भी करना है और स्पीड कंट्रोल इससे ऊपर भी करना है। नीचे कर रहे हैं कौन से मेथड से? आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल, और इसके ऊपर फील्ड कंट्रोल। अब इसमें लिखना, to determine the behaviour of power and torque we assume armature current is constant at its maximum possible value। ठीक है, तो कहने का मतलब यह है, ऐसा मान लो अगर आर्मेचर करंट मैक्सिमम जो मोटर झेल सकती है वो 100 एम्पियर है, तो आर्मेचर करंट 100 पे ही है। अब आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल में फ्लक्स को तो चेंज नहीं करते हो, फ्लक्स को चेंज नहीं कर रहे और आर्मेचर करंट भी कांस्टेंट है, तो टॉर्क क्या हो गया? कांस्टेंट। वो phi into IA के प्रोपोर्शनल है। तो अगला पॉइंट लिखना, below base speed we use armature voltage control method in which the flux is taken as constant and due to constant armature current the torque is also constant. तो below base speed torque constant आ जाता है, तो ये कौन सी ड्राइव हो गई? Constant torque drive. लेकिन टॉर्क कांस्टेंट और राइट जाते हुए स्पीड बढ़ रही है, तो पावर होती है टॉर्क इंटू स्पीड, तो पावर बढ़ेगी। तो ये क्या हो गया? ये ग्राफ हो गया पावर का, because power is torque into speed. अगला पॉइंट लिखो, above base speed we use field control, so IF is not constant. Field control use कर रहे हो तो IF constant नहीं है, but VT is kept constant, VT is kept constant, and since IA is also taken as constant, so the product of VT into IA or power will be constant. Field control में VT तो नहीं बदलोगे, VT नहीं बदलोगे और IA मैंने बोला है क्या मान के चलना है? IA मान के चलना है कांस्टेंट। तो फील्ड कंट्रोल में जब VT constant IA constant, तो पावर भी कांस्टेंट।
ये हो गया। लेकिन अब टॉर्क की बात करें, टॉर्क होता है power by speed. Power constant और स्पीड बढ़ रही है तो टॉर्क कम होगा, तो टॉर्क कम होने लगता है। इसीलिए below base speed torque constant होता है, तो इसे कहते हैं कांस्टेंट टॉर्क ड्राइव। और above base speed power constant है तो कांस्टेंट पावर ड्राइव, ठीक है। लेकिन ऐसा कंपलसरी नहीं है, ये ध्यान रखो। ये ग्राफ किस एजम्पशन पे प्लॉट हुए हैं कि आर्मेचर करंट की वैल्यू कांस्टेंट है। लेकिन मैंने क्या बताया था, स्पीड कितनी आएगी, करंट कितना आएगा, ये इस बात पे भी डिपेंड करता है कि लोड कैसा है। जितने भी हमने डेरिवेशन देखे स्पीड कंट्रोल के अंदर, मैंने उसमें load torque as a function of speed मान के चलाऊं ना, तो डिपेंड करता है कि लोड टॉर्क का वेरिएशन कैसा है, उसके बिना कांस्टेंट पावर या टॉर्क ड्राइव कहना गलत है। ये कांस्टेंट पावर और टॉर्क ड्राइव किस एजम्पशन पे बना रहे हैं, that armature current is at its maximum possible value. लेकिन एक्चुअल आर्मेचर करंट कितना होगा ये किस पे डिपेंड करता है, लोड पे। बिना लोड के ऐसा कह देना गलत होगा, ठीक है। अब इसके एडवांटेजेस लिखो वार्ड लियोनार्ड मेथड के। देखो सबसे बड़ा एडवांटेज तो यही है कि इसमें स्पीड बिलो और अबव बेस स्पीड दोनों ही ऑब्टेन की जा सकती है। तो फर्स्ट लिखना, the main advantage is that the speed above and below base speed can be obtained, ठीक है, अबव और बिलो दोनों ऑब्टेन की जा सकती है। अगला, the design is simple and we get wide range and smooth speed control. Designing तो सिंपल है, एक जनरेटर, एक मोटर और एक प्राइम मूवर। और दूसरी बात, इसमें जो स्पीड कंट्रोल है उसकी रेंज वाइड है, क्योंकि बेस स्पीड के नीचे और ऊपर दोनों तरफ जा सकते हो, और स्पीड कंट्रोल स्मूथ भी है। अगला लिखो, speed regulation is quite good. Speed regulation is quite good. Speed regulation का मतलब क्या था कि जब मोटर पे लोड बढ़ता है तो उसकी स्पीड में जो चेंज आता है that is called as speed regulation. अगला लिखो, direction of rotation of motor can be reversed by reversing VT, which can be reversed by reversing the direction of generator. देखो अगर मोटर में नेगेटिव वोल्टेज लगा दो, यानी उसके पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल्स को एक्सचेंज कर दो, तो मोटर उल्टा घूमती है, ठीक है। मोटर उल्टा घूमने के लिए सप्लाई वोल्टेज पलटनी पड़ेगी। सप्लाई वोल्टेज पलटने का सीधा सा तरीका है, सप्लाई वोल्टेज जनरेटर दे रहा है और जनरेटर में बनने वाली वोल्टेज होती है के फाई ओमेगा। तो जनरेटर का ओमेगा अगर पलट दो तो जनरेटर की वोल्टेज पलट जाएगी, और जनरेटर की वोल्टेज ही मोटर की वोल्टेज है, मोटर की वोल्टेज भी पलट जाएगी। ओमेगा कैसे उसका उल्टा करोगे? क्योंकि वो प्राइम मूवर से चलाया जा रहा है, तो प्राइम मूवर अगर जनरेटर को उल्टा घुमाता है तो जनरेटर का ओमेगा रिवर्स, जिससे उसकी वोल्टेज रिवर्स, और उस वजह से मोटर की वोल्टेज भी रिवर्स। अगला, efficiency at low speed is higher as compare to high speed. Efficiency at low speed is higher, या ऐसा लिख लो, is higher as compare to other method. यानी बाकी के जितने भी मेथड्स तुम यूज करते हो स्पीड रिड्यूस करने के लिए, उसके मुकाबले इस मेथड की एफिशिएंसी ज्यादा है। ठीक है, और सेकंड वाले पॉइंट को एक बार और क्लियर कर देता हूं। मैंने बोला है कि मोटर की स्पीड को रिवर्स करना है, इसके लिए VT को रिवर्स करना है, और VT को कौन बना रहा था? जनरेटर, जिसका EMF होता है K phi omega. तो EMF reverse कब कर सकते हो? या तो फाई रिवर्स कर लो या ओमेगा एम रिवर्स कर लो। ओमेगा एम किससे चल रहा है? प्राइम मूवर से। तो प्राइम मूवर अगर उल्टा घूमेगा तो जनरेटर भी उल्टा घूमेगा। फाई किससे चल रहा है? फील्ड करंट से। ठीक है, तो जनरेटर का फील्ड करंट भी अगर उल्टी डायरेक्शन में फ्लो करा दोगे तब भी जनरेटर की वोल्टेज रिवर्स हो जाएगी, और जनरेटर की वोल्टेज अगर रिवर्स हो गई then also we can reverse the direction of motor. तो एक पॉइंट और लिख लेना, the direction of generator rotation can be reversed if we reverse the field current of the generator. Field current reverse कर देने से भी डायरेक्शन रिवर्स हो सकती है। ठीक है, बात मेरी क्लियर हुई? तो वार्ड लियोनार्ड मेथड में क्या याद रखोगे कि इस मेथड के अंदर दो इनबिल्ट मेथड होते हैं। एक तो कौन सा? आर्मेचर वोल्टेज कंट्रोल, जो कि देता है बिलो बेस स्पीड, दूसरा फील्ड कंट्रोल जो देता है अबव बेस स्पीड। और इस मेथड में बिलो बेस स्पीड कौन सी ड्राइव बनाते हो? Constant torque drive. और अबव बेस स्पीड कौन सी ड्राइव बनाते हो? That is constant power drive. ठीक है, तो ये दोनों ही ड्राइव्स हम लोग जनरेट कर लेते हैं by means of a Ward Leonard method. तो ये स्पीड कंट्रोल के सारे मेथड क्लियर हुए। न्यूमेरिकल्स के लिए क्या ध्यान रखा जाएगा कि हमें दो इक्वेशन फ्रेम करनी है हमेशा, एक टॉर्क की मदद से और एक EMF की मदद से। ठीक है, तो एक छोटा सा टॉपिक और देख रहे हैं इसी वीडियो के अंदर हम, हेडिंग डाल लेना, parallel operation of DC generators.
देखो ट्रांसफॉर्मर में भी हमने पैरेलल ऑपरेशन पढ़ा था ना, तो ट्रांसफॉर्मर में ही मैंने क्या बताया था, पैरेलल ऑपरेशन करने के रीजंस क्या होते हैं। करंट रेटिंग बढ़ जाती है भाई जब दो डिवाइस पैरेलल में लगे, रिलायबिलिटी बढ़ जाती है कि एक डिवाइस खराब भी हो गई तो दूसरी डिवाइस करंट सप्लाई कर सकती है। और रिलायबिलिटी सबसे बड़ा रीजन होता है कि कभी भी दो डिवाइसेस को पैरेलली क्यों कनेक्ट किया जाए। तो सेम वे में अगर डीसी जनरेटर की भी करंट रेटिंग तुमको बढ़ानी है, then we have to connect the DC generators in parallel. तो इसमें लिख लेना, DC generators can be connected in parallel to improve reliability of the system. Second, increase current rating of the system. Increase current rating of the system. अब देखो क्या होता है, कोई भी जनरेटर है, एग्जांपल ले लो, मान लो शंट या सेपरेटली एक्साइटेड, कोई भी डीसी जनरेटर है तो उसकी टर्मिनल वोल्टेज क्या होती है, EMF minus IARA। ये EMF किस पे डिपेंडेंट होता है, ये होता है KM phi omega M। अगर मैं कहूं कि फील्ड करंट मैं कांस्टेंट रख रहा हूं और स्पीड कांस्टेंट रख रहा हूं, स्पीड तो प्राइम मूवर चलाएगा ना जनरेटर में, जनरेटर के शाफ्ट को कौन घुमाता है, प्राइम मूवर। ये प्राइम मूवर क्या चीज है, ये कुछ भी हो सकता है, एक टरबाइन हो सकती है, ये एक मोटर हो सकती है, जो भी उसके शाफ्ट को घुमा दे। तो EMF तो कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या होगा कि VT reduces linearly with IA या फिर IL भी कह सकते हो। तो इसका कौन सा ये ग्राफ की मैं बात कर रहा हूं, बेसिकली मैं बात कर रहा हूं यहां एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स की, क्योंकि VT versus IL का ग्राफ कौन सी ग्राफ होता है, एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक। तो हमें क्या समझ आया, किसी भी जनरेटर पे लोड पड़ने से या करंट ड्रॉ करने से उसकी वोल्टेज कम होना स्टार्ट हो जाती है, और यही फैक्ट हम लोग यूज करने वाले हैं when we are talking about parallel operation of DC generator. तो एक पॉइंट ये भी लिखो, as the load on a generator is increased, the terminal voltage of the generator reduces due to increase in voltage drop inside the generator. Voltage drop बढ़ने की वजह से वोल्टेज कम होने लगती है। अब इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, पहले लिखो नेसेसरी कंडीशन, जैसे तुमने ट्रांसफॉर्मर में लिखी थी नेसेसरी कंडीशन। ट्रांसफॉर्मर में सबसे पहली बात क्या लिखी थी कि पोलैरिटी सेम रखनी है, क्योंकि जब दो डिवाइसेस की पोलैरिटी उल्टी होती है तो उनके बीच में क्या आ जाता है, सर्कुलेटिंग करंट। तो इसमें लिखना The polarity of the two generators to be connected in parallel should be same, otherwise circulating current flows between the generators. अगर दोनों की पोलैरिटी सेम नहीं हुई तो बीच में एक गोल घूमने वाला करंट आएगा, that is circulating current. अगला क्या बोला था ट्रांसफार्मर में कि टर्न्स रेशियो सेम रखना चाहिए। यहां टर्न्स रेशियो की तो बात है नहीं, यहां क्या बोल सकते हो कि ईएमएफ सेम होना चाहिए। अगेन अगर ईएमएफ सेम नहीं हुआ then also there will be circulating current. तो अगला पॉइंट ये लिखो, the EMF induced in both the generators should be same, otherwise circulating current flows between the two generators. ठीक है, ये दो नेसेसरी कंडीशन है, ईएमएफ सेम होना चाहिए और पोलैरिटी भी सेम। अब देखो जैसा मैंने बोला कि एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखनी पड़ जाती हैं, तो शंट हो या सेपरेटली एक्साइटेड हो, क्या होता है, VT decreases with IL, ऐसे ही होता है ना। इसको ड्रूप भी कह सकते हो। ड्रूप का मतलब ये होता है जो डिक्रीजिंग कर्व होता है ना, इसको ड्रूप भी कह देते हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, हम दो जनरेटर्स को पैरेलल जोड़ रहे हैं और वो दोनों लोड शेयर करेंगे। ठीक है, दोनों क्या करेंगे, लोड शेयर, माने लोड में जाने वाला करंट मिलाकर के दोनों जनरेटर से आएगा। तो हमारा इंटरेस्ट इस बात में कौन सा जनरेटर कितना करंट सप्लाई कर रहा है। तो इसमें लिखना, when two generators are connected in parallel, they share the load current, but their terminal voltages must be equal. जब दो चीजें पैरेलल जुड़ गईं तो उनका टर्मिनल वोल्टेज सेम ही आना चाहिए, क्योंकि अदरवाइज KVL violet हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, अगर इसी फिनोमिना को हमें ग्राफिकली लेके चलना है, ग्राफिकली कैसे दिखाते हैं, देखो एक एक्सिस पे या एक ग्राफ पे दो जनरेटर की कैरेक्टरिस्टिक बनती है, VT IL। मान लो ये जनरेटर 1 की बात हो रही है और IL ये है जनरेटर 2 की। अब ऐसा तो जरूरी नहीं कि दोनों की नो लोड वोल्टेज सेम हो या EMF same हो, तो दोनों का ग्राफ अलग अलग पॉइंट से शुरू कर लो इस टाइप से। ये ग्राफ जहां तक पहुंचेगा that is IFL1। ऐसी सपोज इसका थोड़ा नीचे से शुरू कर लो, IFL2। ठीक है, इस जनरेटर के लिए वोल्टेज है VNL1, VNL2, VFL1 और सॉरी VFL2 और VFL1। तो ये हो गया, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, एक ही ग्राफ पे दोनों बनाने के लिए एक ग्राफ राइट में ड्रॉ कर दिया है तो एक ग्राफ लेफ्ट में। ऐसा मत सोचना कि दूसरी मशीन का करंट नेगेटिव है क्योंकि वो नेगेटिव एक्स एक्सिस पे आ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बट दोनों ग्राफ को सेम एक्सिस पे ड्रॉ करना चाहता हूं। अब इसके अंदर देखो, अगर तुम ज्योमेट्रिकली या ग्राफिकली जाना चाहते हो तो हमने ये बोला है जब दोनों जनरेटर पैरेलल जुड़ेंगे तो दोनों का टर्मिनल वोल्टेज सेम आना चाहिए। ये कुछ भी हो सकता है, टर्मिनल वोल्टेज VT। इस अनुसार ये करंट आएगा IL1 और ये आएगा IL2। जब दोनों मिलके लोड करंट को सप्लाई कर रहे हैं तो तुम क्या बोल सकते हो कि IL1 plus IL2 is actually equal to IL। ठीक है, दोनों का सम किसके बराबर आएगा, IL के। लेकिन इसमें तो दो अननोन हो गए ना, IL1 और IL2। अब क्या कर सकते हैं, अब इसके अंदर देखो किसी भी एक की अगर इक्वेशन लिखनी है तो ये वाला point O A B C D, तो इसमें दो ट्रायंगल ऑब्जर्व करो, triangle OAB and triangle OCD। ये दोनों ही ट्रायंगल हमारे सिमिलर हैं। अगर सिमिलर हैं तो तुम क्या कहोगे, OA by OC equal to AB by CD। OA का क्या मतलब है? OA का मतलब है V no load 1 minus VT। OC का मतलब क्या है? V no load 1 minus V full load 1। AB की लेंथ कितनी है? IL1, CD की IFL1। Similarly अगर दूसरे जनरेटर के लिए लिखते तो बस 1 की जगह 2 कर दो। अब देखो दोनों में से इक्वेशन में से हमारे पास तीन इक्वेशन आ गई, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। और कितने वेरिएबल हैं इन इक्वेशंस में? तीन वेरिएबल हैं, IL1, IL2 और VT। तो ये तीन इक्वेशन सॉल्व करके तुम डायरेक्टली IL1 और IL2 निकाल सकते हो। लेकिन ये मेथड कैसा हुआ, ग्राफिकल। इससे ज्यादा आसान मेथड क्या पड़ता है कि शंट जनरेटर है, सीरीज है, कंपाउंड है, कुछ भी है, तुम उसका सर्किट बना लो, दोनों जनरेटर पैरेलल जोड़ के सर्किट बना लो और बाद में नोडल एनालिसिस या मैश एनालिसिस कुछ भी लगा के करंट निकाल लो। तो इसमें लिखना, this method should be used when characteristics of both the generators are given But generally we draw the circuit for the two generators and then simplify the network by means of network analysis to find the current supplied by the two generators, by the two generators. ठीक है, अब पैरेलल ऑपरेशन के अंदर एक लिखना इक्वलाइजर कनेक्शन, इक्वलाइजर कनेक्शन। एक तो देखो इक्वलाइजर रिंग मैंने बताई थी लैप वाइंडिंग के अंदर, जो सर्कुलेटिंग करंट को अवॉइड करती है, ऐसे ही लिखना इक्वलाइजर कनेक्शन। पहले तो ये लिख लेना, this connection is used in series and compound generators to be used in parallel. ठीक है, अब ऐसा क्यों, देखो मान लो दो सीरीज जनरेटर ले लेते हैं। अब ये हुआ RSE1, RA1 और EA1। इसको पैरेलल में जोड़ दो दूसरे जनरेटर के साथ RSE2, RA2, ठीक है, और ये दूसरा जनरेटर EA2। अब मान लो ये दोनों मिलके एक लोड को सप्लाई कर रहे हैं करंट IL, कोई भी लोड लगा होगा आगे, आगे ओपन सर्किट नहीं है, तो क्या होगा, इसने करंट दिया मान लो IL1, इसने दिया IL2। अब इसके अंदर देखो होगा क्या, अगर दोनों के EMF बराबर नहीं है, ऐसा एज्यूम करो अगर दोनों के EMF बराबर नहीं है, assume EA1 is greater than EA2, तो इससे होगा क्या कि एक सर्कुलेटिंग करंट बन जाएगा। सर्कुलेटिंग करंट कैसे बन जाएगा, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज IC, और ये कितना होगा, circulating current EA1 minus EA2 upon total resistance RA1 plus RA2 plus RSE1 plus RSE2। अब ये सर्कुलेटिंग करंट क्या करेगा, ये IL1 के तो सेम डायरेक्शन में देखो ऊपर जा रहा है, लेकिन IL2 ऊपर जा रहा है और IC नीचे आ रहा है। तो हम ये कहेंगे due to IC IL1 increases, IL2 decrease. ठीक बात है भाई, एक जनरेटर ज्यादा करंट सप्लाई करेगा और एक जनरेटर कम। पहली बात तो ये सर्कुलेटिंग करंट ही अनडिजायरेबल है, लेकिन अगर अवॉइड नहीं कर पाए तो ठीक है, एक करंट ज्यादा है एक करंट कम है, क्या कर सकते हैं। लेकिन अभी बात यहां खत्म नहीं हुई। क्या हुआ कि सीरीज वाइंडिंग में जब वाइंडिंग सीरीज में होती है तो फील्ड करंट ही लोड करंट होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, IF1 equal to IL1 increases, IF2 equal to IL2 decreases। इसका मतलब फील्ड वाइंडिंग का पहले जनरेटर का करंट बढ़ गया और दूसरे जनरेटर का करंट कम हो गया। इससे क्या होगा, फील्ड करंट बढ़ने से ईएमएफ बढ़ेगा क्योंकि EMF is proportional to flux, और दूसरा ईएमएफ कम होगा। अब एक ईएमएफ बढ़ गया, दूसरा ईएमएफ कम हो गया, उससे सर्कुलेटिंग करंट और बढ़ गया, जिससे अगेन IL1 बढ़ गया और IL2 और कम हो गया। तो इस तरह से लूप चलती जाएगी, एक जनरेटर का करंट लगातार बढ़ता जाएगा और दूसरे जनरेटर का करंट लगातार कम होता जाएगा। तो इवेंचुअली ऐसा होगा कि सारा का सारा लोड करंट एक ही जनरेटर सप्लाई करेगा, दोनों नहीं करेंगे। और ये दिक्कत वाली बात है। दिक्कत इसलिए नहीं आई सर्कुलेटिंग करंट था, दिक्कत इसलिए आई क्योंकि सर्कुलेटिंग करंट फील्ड वाइंडिंग में एंटर कर गया। तो इसमें लिखना, if circulating current also enters the field winding of a DC machine, then it increases field current of one machine while it reduces field current of the other machine. And due to this, EMF of one machine increases while EMF of other machine reduces, which further increases the circulating current, and this process continues until the entire load current is supplied by one generator while other generator does not supply any current. ठीक है, और इस फिनोमिना को अवॉइड करने के लिए we need a equalizer connection. तो नेक्स्ट पॉइंट ये लिखो, to avoid the flow of circulating current through the field winding, we need to use equalizer connection in which armature of the two machines are connected together. तो क्या कर देते हैं, देखो ये होता है, ये दूसरा डायग्राम दोबारा बना लेना, ये होता है इक्वलाइजर कनेक्शन। अब क्या होगा, जो सर्कुलेटिंग करंट कितना भी आए वो बस इस लूप में फ्लो करेगा, वो फील्ड वाइंडिंग में नहीं जाएगा। और फील्ड वाइंडिंग में नहीं जाएगा तो दोनों मशीन का जो फील्ड करंट है वो फिक्स रहेगा और ईएमएफ फर्दर चेंज नहीं होगा। ठीक है, ये बात क्लियर हुई। तो इसमें लिख लेना, the equalizer connection does not allow circulating current to enter field winding, so field current of the two machines remain constant and hence their EMF also remain constant. तो इसका यूज सिर्फ तब करोगे जब सीरीज फील्ड वाइंडिंग हो, और सीरीज फील्ड वाइंडिंग दो ही केसेस में हो सकती है, एक तो सीरीज जनरेटर और एक कंपाउंड जनरेटर। ठीक है, तो देखो पैरेलल ऑपरेशन में क्या है कि पैरेलल ऑपरेशन कभी भी सिंप्लीफाई करना हो तो सर्किट बना के सॉल्व कर देना, और इसके अलावा इक्वलाइजर कनेक्शन का पर्पज याद रखना, दो जनरेटर्स के ईएमएफ जब अनइक्वल होते हैं तो उसमें सर्कुलेटिंग करंट आता है, बट वो सर्कुलेटिंग करंट कभी फील्ड वाइंडिंग में ना एंटर करे, इसलिए दोनों के आर्मेचर्स को शॉर्ट कर दिया जाता है। तो पैरेलल ऑपरेशन छोटा सा ही टॉपिक है, कभी भी इसको एक अलग टॉपिक की तरह मत विजुअलाइज किया करो। हमेशा क्या कोशिश किया करो ज्यादा से ज्यादा कि जब तुम्हारे पास पैरेलल ऑपरेशन का क्वेश्चन आता है, चाहे मशीन्स कोई भी है, ट्रांसफॉर्मर, डीसी, सिंक्रोनस, इंडक्शन, तो उसका नेटवर्क ड्रॉ करके और एज अ नेटवर्क ही उसको सॉल्व करो। ज्यादा फॉर्मूले याद करने की कोशिश करोगे तो बाद में दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, तो ये जो मैंने ग्राफिकल टेक्निक भी बताई है ना, ये तुम सिंक्रोनस में भी देखोगे, लेकिन सिंक्रोनस में क्या होता है कि वाई एक्सिस पे वोल्टेज नहीं फ्रीक्वेंसी होती है, तब वहां भी ड्रूप कैरेक्टरिस्टिक की बात होती है। ठीक है, यहां भी ड्रूप है, लेकिन यहां ड्रूप किसका है, वोल्टेज का, वहां ड्रूप किसका होता है, फ्रीक्वेंसी का। तो मेथड दोनों जगह ही सेम होता है कि स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन से भी अप्रोच कर सकते हो या सर्किट से भी, और सेम चीज यहां है, यहां भी हम लोग स्ट्रेट लाइन और सर्किट से जा सकते हैं। लेकिन जब सिंक्रोनस के अंदर फ्रीक्वेंसी वाली टर्म आ जाती है ना, तब हम प्रेफर स्ट्रेट लाइन वाला ही मेथड करते हैं, क्योंकि फ्रीक्वेंसी को सर्किट के अंदर यूज कर पाना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। ठीक है, तो सिंक्रोनस में तो कंपलसरी होता है कि स्ट्रेट लाइन का ही यूज करो, लेकिन डीसी मशीन में सर्किट बना सकते हो तो बेस्ट मेथड है, और अगर ग्राफ दे ही दिया है तो फिर तुम उसको ग्राफिकली सॉल्व करो। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग यहीं पे वाइंड अप कर रहे हैं। हमारा स्पीड कंट्रोल और पैरेलल ऑपरेशन खत्म हो चुका है, और एक छोटा सा टॉपिक हमारा रह गया है, that is the testing of DC machine, वो आगे कवर करेंगे। Thank you.